दुनिया भर में कोरोना वायरस ने तहलका मचा रखा है। आज इस वायरस के खतरे की दहशत में पूरी दुनिया जी रही है। लेकिन क्या आप जानते हैं, भविष्य में भी कोरोना वायरस के खतरे को लेकर इंसान को जीना पड़ सकता है। इस बात की चेतावनी लंदन के इंपेरियल कॉलेज में ग्लोबल हेल्थ के प्रोफेसर और कोविड 19 पर विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के दूत डेविड नेबारो ने दी है। खबरों के अनुसार नेबारो ने कहा कि सफलतापूर्वक वैक्सीन तैयार कर लेने की कोई गारंटी नहीं है। ग्लोबल हेल्थ के प्रोफेसर के मुताबिक नए माहौल में इंसानों को ढलना होगा। उन्होंने कहा कि लोगों को ये मानकर नहीं चलना चाहिए कि निश्चित तौर से जल्द ही कोरोना वायरस की वैक्सीन बन जाएगी। प्रोफेसर नेबारो ने कहा कि हर वायरस के खिलाफ अनिवार्य तौर पर आप एक सुरक्षित और प्रभावी वैक्सीन नहीं बना पाते हैं। कुछ वायरस की वैक्सीन तैयार करना काफ़ी मुश्किल होता है, इसलिए वायरस के खतरे के बीच ही हमें अपनी ज़िंदगी जीने के लिए नए तरीके तलाशने पड़ेंगे। दूसरी ओर संक्रामक रोगों के एक्सपर्ट ने कहा, इसका मतलब है जिन लोगों में रोग के लक्षण हैं उन्हें आइसोलेट करना होगा और उनके संपर्क में आए लोगों को भी बुजुर्गों की रक्षा करनी होगी, बीमार का इलाज करने वाले हॉस्पिटल की क्षमता बढ़ानी होगी। हम सभी के लिए ये एक न्यू नॉर्मल होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले WHO के एक अधिकारी ने भी इस मामले पर कहा था कि इस बात का पक्का सबूत नहीं कि मरीज के ठीक होने के बाद कोरोना वायरस उसके शरीर से निकलता है या नहीं। उन्होंने कहा था कि वो इंसान के अंदर ऐसी जगह छुप जाता है जहां उसे खोजा नहीं जा सकता, जिसके चलते मरीज के ठीक होने के बाद भी उसे काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.